पिछले सेक्शन में हमने सीखा कि अगर हम बटन को प्रेस करेंगे तो arduino के सीरियल मॉनिटर में क्या चेंजेस दिखेगा। Then हमने बटन को प्रेस करा के एलईडी जलाई। Then हमने सीरियल मॉनिटर में इनपुट भेजा एंड एलईडीज को डिले के साथ ब्लिंक कराया। तो चलो अब इस सेक्शन में हम सेंसर को यूज करेंगे एंड arduino में कोडिंग करेंगे। आपको ये बात तो मालूम ही है कि हमारे बॉडी में भी sensors होते हैं जिन्हें हम सेंस ऑर्गन्स कहते हैं। हमारे बॉडी में पांच सेंस ऑर्गन्स होते हैं। लाइक हमारा जीभ टेस्ट करता है, हमारा कान आवाज़ सुनता है, आंखें आसपास की चीज़ों को देखता है, हमारा नाक खुशबू या बदबू सूंघता है, हमारा स्किन अगर कुछ हम टच करें या हमें कोई टच करे तो उसे सेंस करता है। तो चलो अब हम इलेक्ट्रॉनिक्स के sensors की बात करते हैं। हम हर जगह अपने आसपास sensors को देखते हैं। कभी मॉल जाते हैं तो देखा होगा दरवाजे अपने आप खुल जाते हैं। वॉशरूम में जाते हो तो देखा होगा कि अगर हम अपना हाथ सेंस टैप के आगे रखें तो पानी अपने आप गिरने लग जाता है। सुपरमार्केट में जब कुछ खरीदने जाते हो तो बार कोड स्कैनर एक सेंसर का काम करता है। हॉस्पिटल में भी बहुत सारे मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं जो sensors का यूज़ करते हैं, जैसे कि हार्ट बीट चेक करना एंड एक्सेट्रा। तो चलो इसका डेफिनेशन समझते हैं। सेंसर एक ऐसा डिवाइस है जो अपने आसपास एनवायरनमेंट से फिजिकल इनपुट लेता है एंड उसको ट्रांसमिट करता है। हम ये भी बोल सकते हैं कि ऐसा डिवाइस जो इनपुट लेता है एंड then output देता है। मतलब आसपास के एनवायरनमेंट की चेंजेस को सबसे पहले इनपुट लेगा एंड then उसको आउटपुट की तरह दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को ट्रांसमिट कर देगा। इसको हम दो प्रकार में क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला है एनालॉग सेंसर एंड दूसरा है डिजिटल सेंसर। एनालॉग सेंसर हमेशा जो भी इंफॉर्मेशन लेता है वो एनालॉग सिग्नल में ट्रांसमिट करता है, मतलब कंटिन्यूस वैल्यूज देगा। उसी प्रकार डिजिटल सेंसर हमेशा जो भी इंफॉर्मेशन लेता है वो डिजिटल सिग्नल में ट्रांसमिट करता है, मतलब सिर्फ ज़ीरो या वन में। ये हमारे ऊपर डिपेंड होता है कि एक सेंसर को हम एनालॉग की तरह काम करवाएं या डिजिटल की तरह काम करवाएं। जब हम आईआर सेंसर से प्रोजेक्ट बनाएंगे तो हम डिटेल में समझेंगे कि एक सेंसर को कैसे एनालॉग की तरह काम कराए और डिजिटल की तरह काम करवाए। एनालॉग सेंसर के साथ काम करना ज़्यादा बढ़िया रहता है because वो ज़्यादा सही वैल्यूज़ देता है। रीज़न आप जानते हो, मैंने आपको बताया है कि एनालॉग सिग्नल कंटिन्यूस वैल्यूज़ देता है, इसलिए छोटे से छोटे चेंजेस को भी डिटेक्ट कर लेता है। बट सेंसर को जब डिजिटल की तरह काम करवाते हैं तब डिजिटल सिग्नल ज़ीरो या वन देता है, इसलिए वो ज़्यादा प्रिसाइज वैल्यू नहीं दे पाता। अगले वीडियो में हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ sensors सीखेंगे एंड उसके एप्लीकेशन देखेंगे।